दोस्तों नमस्कार, learning by AP sir YouTube channel में आपका स्वागत है। आज है 19 मई 2020 और आज के हम लोग देखते हैं important current affairs. तो सबसे पहले इंटरनेशनल डे ऑफ लाइट, ध्यान दीजिएगा, इंटरनेशनल डे ऑफ लाइट हर साल 16 मई को मनाया जाता है। कब मनाया जाता? तो इंटरनेशनल डे ऑफ लाइट 16 मई को मनाया जाता है। तो प्रश्न ये है कि आखिरकार 16 मई को ही क्यों? तो ध्यान दीजिएगा, 16 मई को ही लेजर, लेजर का पहली बार सक्सेसफुल ऑपरेशन हुआ था। यानी लेजर पहली बार 1960 में 16 मई 1960 को थियोडोर, एक वैज्ञानिक थे, थियोडोर मैमन के द्वारा लेजर का पहली बार सक्सेसफुल ऑपरेशन 16 मई 1960 को हुआ था। इसीलिए 16 मई को इंटरनेशनल डे ऑफ लाइट के रूप में मनाया जाता है। अब यहाँ बात आई तो हम आ, लेजर की फुल फॉर्म जान लेते हैं, जो आ, आपने आ, क्लास इलेवन ट्वेल्थ में इसको रीड किया होगा। तो इसकी फुल फॉर्म क्या होती? Light amplification stimulating emission radiation, यानी light amplification by stimulate stimulated emission of radiation होती है। तो इसकी फुल फॉर्म क्या होती? कई बार आपके लेजर की फुल फॉर्म भी पूछा है, light amplification by stimulating emission of radiation होती है। तो लेजर की खोज कब? 1960 में 16 मई 16 मई 1960 को थियोडोर, थियोडोर मैमन के द्वारा की गई थी। इसीलिए प्रत्येक वर्ष 16 मई को 16 मई को इंटरनेशनल डे ऑफ लाइट के रूप में मनाया जाता है। तो इस दिन जागरूकता फैलाने के लिए critical role played by light based technology in the everyday life, हमारे दिनचर्या में लाइट का लाइट आधारित प्रौद्योगिकियों जैसे बल्ब हो गया या इसी प्रकार के अन्य जितने भी लाइट से लाइट आधारित प्रौद्योगिकी वाले यंत्र हैं, उनका क्रिटिकल रोल क्या है हमारे दिनचर्या में, तो उसी के संबंध में जागरूकता फैलाने के लिए 16 मई को प्रत्येक वर्ष इंटरनेशनल डे ऑफ लाइट के रूप में मनाया जाता है। तो इंटरनेशनल डे ऑफ लाइट ये किसके द्वारा मनाया जाता? ये यूनेस्को के द्वारा मनाया जाता है। यूनेस्को के अंतर्गत आपका international basic science programme UNESCO चलाता है। इंटरनेशनल बेसिक साइंस प्रोग्राम उसी के अंतर्गत 16 मई को इंटरनेशनल डे ऑफ लाइट के रूप में मनाया जाता। अगर इसके सचिवालय या सेक्रेटेरिएट की बात की जाए तो ये Abdus Salam international centre of theoretical physics है, जो कि ट्रीस्ट ट्रिस्टे इटली में स्थित है। तो अगर इसका पूछा जाए इंटरनेशनल बेसिक साइंस प्रोग्राम का सेंटर कहाँ है, तो ये Abdus, Abdus Salam international centre of theoretical physics है, जो कि ट्रिस्टे, ट्रिस्टे इटली में स्थित है। अब यहाँ बात यूनेस्को की आई तो कुछ जानकारी यूनेस्को की ले लेते। वैसे किसी आ, दिन के current affairs के वीडियो में हमने काफ़ी डिटेल यूनेस्को के बारे में डिस्कस किया। यूनेस्को संयुक्त राष्ट्र की छः विशेषीकृत संस्थाओं में से एक है और इसकी स्थापना 1946 में की जाती है। इसकी full form United Nations Education Scientific Culture Organisation है। फुल फॉर्म क्या है? United Nations is Education Science and Cultural Organisation है। यूनेस्को का हेडक्वार्टर्स कहाँ है? तो ध्यान दीजिएगा पेरिस है, जो कि फ्रांस में है और पेरिस आपकी सीन नदी के किनारे स्थित है। अगर पूछा जाए पेरिस किस नदी के किनारे स्थित है, तो पेरिस आपका सीन नदी के किनारे स्थित है। दूसरी जो न्यूज़ थी नेशनल माइग्रेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम को लेकर के थी, तो इसको विकसित किसने किया? तो नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के द्वारा विकसित किया गया। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के द्वारा इसका विकास किया गया है, जिसका नाम दिया गया नेशनल माइग्रेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम, राष्ट्रीय प्रवासी सूचना तंत्र या इसी को प्रणाली के नाम से जाना जाता है। तो नेशनल माइग्रेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम को एनडीएमए यानी नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के द्वारा विकसित किया गया। आखिरकार इस समझ लेते हैं क्या, तो अभी आपने देखा कोविड नाइन्टीन की वजह से व्यापक संख्या में, बहुत भारी संख्या में मजदूर फंस गए, जिससे आपने बहुत सारी मिस यानी मिसैप्स दुर्घटनाएं आपने सुनी, कई प्रकार की दुर्घटनाएं देखने को मिली, चाहे वो औरंगाबाद में ट्रेन से कट करके मजदूरों के मर जाने की घटना हो या फिर ट्रक द्वारा कुचल दिए जाने की घटना हो। तो इसी को ध्यान में रखते हुए सरकार के द्वारा एक आपका national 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 migrant information system को विकसित किया गया है। तो इसमें किया क्या जाएगा, ऑनलाइन ये सेंट्रल ऑनलाइन रिपोजिटरी है, सेंट्रल ऑनलाइन रिपोजिटरी है जो कि माइग्रेंट वर्कर्स के लिए है, प्रवासी श्रमिकों के लिए है। तो इनको आ, सीमा रहित मूवमेंट जो आपके मूवमेंट कर रहे हैं तो उनके उचित गंतव्य तक पहुंचाने के लिए इसमें आप रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं और आपको उचित स्थानों पर पहुंचा दिया जाएगा। तो उसी के लिए आपका ये शुरू किया गया है। अगला देख लेते हैं जो न्यूज में था, ट्रोग्लोमाइसीज ट्विटेरी।
क्या आपका न्यूज में था? तो ये ट्रॉग्लोमाइसीज ट्विटेरी को ट्विटर से बना है ट्विटेरी, तो है क्या? ये कोई ट्विटर नहीं है, बल्कि एक नई स्पीसीज की खोज की गई है जो कि ट्विटर इमेज जैसी, ये आपका ट्विटर इमेज जैसी दिखाई देती है, इसीलिए इसे नाम क्या दिया गया? ट्रागलोमाइसीज ट्विटेरी नाम दिया गया। असल में आपका पैरासाइटिक फंगस या एक प्रकार का परजीवी कवक है। तो पूछा जा सकता कि हाल ही में खोजी गई ट्रॉग्लोमाइसीज ट्विटेरी क्या है? तो यह पैरासाइटिक फंगस है, परजीवी है। और इसका ऑर्डर पूछा जाए किस ऑर्डर का है, तो यह यह लेबुल बेनी बेनियालिस लेबुल बेनियालिस ऑर्डर का है। और या जो इंसेक्ट्स होते हैं या मिलीपेड्स होते हैं उन पे ये हमला करती है। तो इसीलिए ध्यान दीजिएगा, ये नया नाम दिया गया तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगला जो न्यूज में था तो आपने देखा हिमालय के अंतर्गत आपका एक हिंदू कुश हिमालय रीजन भी है। तो हिंदू कुश हिमालय रीजन के संबंध में एक आपका रिसर्च यानी पेपर छपा, उसके संबंध में कुछ उन्होंने चिंताएं व्यक्त की है, कुछ आपके बातें कही है, उसको जान लेते हैं। तो ये आपका हिंदू कुश हिमालय को लेकर के यहाँ जो ग्लेशियर हैं, ग्लेशियर के पिघलने को लेकर के बातें कही गई है। और यह अध्ययन centre for integrated mountain development के द्वारा किया गया। Centre for integrated mountain development ने क्या बताया है? तो पहले संभावना व्यक्त की गई थी, पॉसिबिलिटी प्रोबेबिलिटी व्यक्त की गई थी कि 2070 तक 2070 तक हिंदू कुश हिमालय के आधे से अधिक यानी आधे ग्लेशियर पिघल जाएंगे, जबकि centre for integrated mountain development ने अभी हाल ही में जो अपना रिसर्च पेपर पेश किया, प्रस्तुत किया, उसमें उसने बताया कि 2060 तक ही हिंदू कुश हिमालय के आधे ग्लेशियर पिघल जाएंगे, पिघल जाएंगे। तो यहाँ हमारे लिए चिंता की बात है कि आपका ग्लेशियर पिघल गए तो हिंदू कुश आपका जो क्षेत्र है ये आपका अफगानिस्तान से शुरू होता, अफगानिस्तान, चाइना, पाकिस्तान, तो इधर वाले तीन आपका क्षेत्र हो गए। उसके बाद ताजिकिस्तान, उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान, यानी तीन इसमें आपके हैं। टुक आप ऐसे याद रख सकते हो, टुक टुक यानी तान पांचों इसमें नहीं आते, तीन आपके तान आते हैं। सेंट्रल एशिया में जाओगे तो तुर्कमेनिस्तान हो गया, ये आपका ताजिकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान नहीं, तुर्कमेनिस्तान नहीं है, ध्यान दीजिएगा। तो इसमें आपका कौन कौन हो गया, तो आपका कौन हो गया, टुक से याद रखिएगा, तो ताजिकिस्तान हो गया, उज्बेकिस्तान हो गया, उज्बेकिस्तान के बाद आपका कौन हो गया, किर्गिस्तान हो गया। तो इतने आपके तान हैं। उसके बाद अफगानिस्तान, चाइना, उसके बाद पाकिस्तान, इंडिया, इंडिया के बाद आपके आपके आइए ऊपर चाइना के ऊपर है मंगोलिया, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश और म्यांमार इत्यादि को शामिल किया जाता है। तो यहाँ से भी हिंदू कुश हिमालय से क्वेश्चन बन सकता है। तो इसकी ज्योग्राफी से तो आपका कौन कौन शामिल हो गए, अफगानिस्तान हो गया, पाकिस्तान हो गया, इंडिया हो गया, और पांच तान में तीन तान हैं, ताजिकिस्तान है, उज्बेकिस्तान है, उसके बाद आपका किर्गिस्तान है, उसके बाद इंडिया है, मंगोलिया, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश और म्यांमार को शामिल किया जाता है। अगर बात करें तो यह 3500 किलोमीटर में फैला हुआ है। अगर हम बात करें तो 3500 किलोमीटर में फैला हुआ है। अगर इसको मानचित्र के माध्यम से हम समझने की कोशिश करें तो ये आपका ये भारत हो गया, तो ये पाकिस्तान इधर, ये ऊपर आपका, ये आपका हिंदू कुश रेंज, ये आपका पूरा का पूरा ये यहाँ म्यांमार तक आता है। इधर आपका अफगानिस्तान, और आपका अफगानिस्तान के आगे जाओगे पांच तान है तो तुर्कमेनिस्तान, वो तो सॉरी तुर्कमेनिस्तान नहीं, ताजिकिस्तान, ताजिकिस्तान के बाद उज्बेकिस्तान, उज्बेकिस्तान के बाद आपका किर्गिस्तान, तीन आपका इसमें तान है। फिर आपका अफगानिस्तान, इधर पाकिस्तान, पाकिस्तान के बाद ये आपका इंडिया वाला ये वाला क्षेत्र, इंडिया के बाद आपका इधर नेपाल भूटान हो गया, उसके बाद ये वाला बांग्लादेश, म्यांमार हो गया, ऊपर चाइना, चाइना के ऊपर जाओगे तो मंगोलिया जैसे भूभाग इसमें शामिल होते। तो 3500 किलोमीटर में फैला हुआ है और इसी को ध्यान दीजिएगा वाटर टावर ऑफ एशिया कहा जाता है, क्योंकि अधिकांश नदियां जो हिमालय से निकलती हैं वो यहीं से अपना जल प्राप्त करती हैं, यहीं से अपना जल प्राप्त करती, तो इसी को water tower of Asia, water tower of Asia के नाम से जाना जाता है। और या नॉर्थ पोल व साउथ पोल को हटा दीजिए तो तीसरा ऐसा ध्रुव इसे कहा जाता जहां पर सबसे ज़्यादा बर्फ जमी हुई है। यहाँ जल विद्युत कैपेसिटी की बात करें, जल विद्युत क्षमता की, तो 500 गीगावाट, 500 गीगावाट कितनी, 500 गीगावाट जल विद्युत क्षमता है। तो यहाँ से क्वेश्चन आपका पूछा जा सकता। फिर हाल ही में कोविड नाइन्टीन चुनौतियों से निपटने के लिए एक के बाद एक आपका आर्थिक राहत पैकेज की घोषणा हो रही, तो अभी कुछ और आपकी यानी चतुर्थ आर्थिक राहत पैकेज की अनाउंसमेंट हुआ। तो इसमें बहुत सारे पॉइंट है, तो सारे हमको डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं, जो हमारे प्रीलिम्स के लिए काम के हैं पॉइंट उसकी बात कर लेते हैं, बाकी जनरल पॉइंट है आप वैसे आंसर उसमें यूज कर सकते हैं। तो कोयले के प्रोडक्शन के लिए, कोयले से जो संबंधित आधारभूत ढांचा, बुनियादी ढांचा, उसमें पाँच हज़ार कितना, पाँच नहीं पचास हज़ार करोड़ रुपये का इन्वेस्टमेंट किया जाएगा। तो ध्यान दीजिएगा। और कोल बे, कोल बेस जो मेथेन है, कोयले से आधारित जो मेथेन बनाई जाती, किसके द्वारा अब इसका सृजन होगा, तो ये आपका कोल इंडिया लिमिटेड के द्वारा, जो कि महारत्न कंपनी है, उसके द्वारा क्या किया जाएगा, यानी कोल बेस मेथेन का निर्माण किया जाएगा। इसके साथ ही ईजा ईज ऑफ डूइंग बिजनेस यानी व्यापार सुगमता को सुनिश्चित करने के लिए ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की दिशा में माइनिंग प्लान सिंप्लीफिकेशन को लागू किया जाएगा। माइनिंग प्लान सिंप्लीफिकेशन का मतलब हुआ प्रक्रियाओं को सरलीकरण किया जाएगा बिल्कुल आपका, ताकि आपका जो व्यापार करने या इन्वेस्टमेंट करे उनको किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो। और क्या किया जाएगा, रक्षा उत्पादन में डिपेंडेंसी, आत्मनिर्भर सेल्फ डिपेंडेंट बनाया जाएगा। इसके लिए मेक इन इंडिया पहल को बहुत तेज़ी से आगे बढ़ाया जाएगा। इसके अलावा सरकार के पास पूंजी के अभाव से निजात पाने के लिए ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड जो है ओ एफ बी है, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड, इसका निगमीकरण होगा। इसके अलावा रक्षा क्षेत्र में जो रक्षा विनिर्माण है, डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग क्षेत्र है, इसमें पहले एफ डी आई कितनी थी, उनचास परसेंट थी, अब एफ डी आई को उनचास परसेंट से इंक्रीज करके कितने, यानी सेवेंटी फोर परसेंट कर दिया गया है। कितने परसेंट कर दिया गया, तो एफ डी आई उनचास परसेंट से इंक्रीज करके सेवेंटी फोर परसेंट कर दिया गया, उनचास परसेंट से इंक्रीज करके चौहत्तर परसेंट कर दिया गया। ये आपका इंपॉर्टेंट फैक्ट फिगर है। यहाँ वो भी ऑटोमेटेड रूट से, स्वचालित मार्ग से आपकी एफ डी आई आ सकती है। इसके अलावा प्रक्रिया, इसके अलावा कई अन्य पहल की गई है, जैसे प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट यूनिट व दूसरा जनरल स्टाफ क्वालिटेटिव रिक्वायरमेंट को भी शुरू किया गया है, ताकि विनिर्माण क्षेत्र में किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना सामने आए। तो project mining unit, project management, mining नहीं, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट यूनिट व जनरल स्टाफ क्वालिटेटिव रिक्वायरमेंट को भी लागू किया गया है। इसके अलावा राज्य सरकारों के लिए भी आपका कई चीज़ें परिवर्तन किए गए। आपको ध्यान रखिएगा, कुछ चीज़ें आपको बता देते हैं कि पहले तीन परसेंट का लोन ले सकते थे, तो इनको इंक्रीज करके कितने पाँच परसेंट राज्य सरकारों को कहा गया, अब वो पाँच परसेंट तक कर्ज ले सकते हैं, कर्ज ले सकते। तो एक परिवर्तन ये किया गया। अगला क्या परिवर्तन किया गया, जो इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड था उसके अंतर्गत एक लाख की लिमिट थी, तो अब एक लाख को इंक्रीज करके कितना कर दिया गया, एक करोड़ रुपया कर दिया गया है। यानी एक करोड़ रुपये तक का इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी के अंतर्गत आपका, आप अगर कोई कंपनी बंद करना चाहते हो तो आपका एक करोड़ रुपये तक की इसमें आपका लिमिट अब कर दी गई है। तो इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड के अंतर्गत भी कितना इंक्रीज किया गया, एक लाख से इंक्रीज करके एक करोड़ कर दिया गया है। तो ये आपके परिवर्तन कई किए गए हैं। इसके अलावा इसरो में अब क्या होगा, निजी क्षेत्रों के माध्यम से सैटेलाइट लॉन्च किए जाएंगे, निजी कंपनियां इसमें पार्टिसिपेट करेंगी, तो उसमें भी प्राइवेट सेक्टर को एंट्री देने की बात इसरो में भी की गई है। स्पेस टेक्नोलॉजी में भी निजी क्षेत्र को अट्रैक्टिव बनाने के लिए पहल कर, शुरू करने की बात कही गई है। तो इसी प्रकार की हर क्षेत्र में क्या किया गया, सरकार अपनी हिस्सेदारी कम करने की बात की है, तो ये ध्यान रखिएगा। तो अगला हम देख लेते हैं क्या न्यूज में है। अगला इंटरनेशनल म्यूजियम डे, प्रत्येक वर्ष 18 मई को इंटरनेशनल म्यूजियम डे मनाया जाता। 18 मई को इंटरनेशनल म्यूजियम डे मनाया जाता है। तो पहली बार कब मनाया गया था? तो पहली बार ये 1977 में मनाया गया था। 1977 में 18 मई को इंटरनेशनल म्यूजियम डे मनाया गया। कौन मनाता है? तो इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ म्यूजियम्स है। International council, council of museum है, उसी के द्वारा प्रत्येक वर्ष 18 मई को इंटरनेशनल म्यूजियम डे के रूप में मनाया जाता है। अगर हम 2020 की यानी विषय की बात करें, थीम की बात करें, तो थीम क्या रखी गई है, मोस्ट इंपॉर्टेंट होती है, museum for equality, diversity and inclusion. Museum for equality, समानता के लिए संग्रहालय, डाइवर्सिटी एंड इंक्लूजन, विविधता और समावेशन। तो आपका ये museum for equality, diversity and inclusion, ये 2020 की थीम रखी गई। इसके अलावा नेशनल डेंगू डे आपका मनाया गया, 16 मई को मनाया जाता और ministry of health and family welfare के द्वारा ये आपका अनाउंसमेंट हुआ कि प्रत्येक साल 16 मई को नेशनल, इंटरनेशनल नहीं है, ध्यान रखिएगा, नेशनल डेंगू डे मनाया जाएगा। अब यहाँ डेंगू की बात आई तो डेंगू को हम समझ लेते, ये आपका मॉस्किटो मच्छर के काटने से फैलता है और मच्छर कौन है, एडीज एजिप्टी। एडीज एजिप्टी नामक मच्छर से डेंगू फैलता है। तो ध्यान दीजिएगा, एडीज एजिप्टी नामक मच्छर के काटने से डेंगू फैलता। तो इसी के संबंध में जागरूकता फैलाने के लिए हर साल 16 मई को नेशनल डेंगू डे के रूप में मनाया जाता है। अगला जो न्यूज में था, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना को लेकर के था। यहाँ से क्वेश्चन बन सकता, तो स्कीम से क्वेश्चन आए ही जाते हैं। तो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना क्यों चर्चा में रहा? क्योंकि 4 साल इसके पूरे हो गए। इसे 1 मई 2016 को यूपी के बलिया से लॉन्च किया गया था मोदी के द्वारा। तो मोदी साहब के द्वारा इसे 1 मई 2016 से यूपी के बलिया ज़िले से शुरुआत की गई थी। इसके अंतर्गत जो बिलो पॉवर्टी लाइन के फैमिलीज है उनको फ्री एलपीजी गैस कनेक्शन उपलब्ध कराया जाता। अगर कोई नया कनेक्शन कराता है तो 1600 रुपये का उसको नकदी सहायता केंद्र सरकार के द्वारा प्रदान की जाती है।
अगर बात करें किस मंत्रालय की फ्लैगशिप फ्लैगशिप स्कीम है, प्रोग्राम है, तो ministry of petroleum and natural gas यानी पेट्रोलियम व प्राकृतिक गैस मंत्रालय के द्वारा इसे शामिल किया गया है या इसे लॉन्च किया गया। और ये वर्तमान में आप पहले पाँच करोड़ का लक्ष्य रखा गया था और फिर वर्तमान में इसे बढ़ा करके आठ करोड़ परिवार को शामिल किए जाने का लक्ष्य कर दिया गया है। अगला कई आपके चौथा जो राहत पैकेज प्रदान किया गया उसी में कई मानव संसाधन विकास की पहल की गई। उन्हीं में आप देखोगे एक आपका कौन है, D A I S Y यानी देसी, इसको आप देसी से याद कर सकते हो। देसी पहल भी शुरू की गई है। देसी फुल फॉर्म है डिजिटली एक्सेसिबल इंफॉर्मेशन सिस्टम। ये किसके लिए है? तो दृष्टिबाधित जिनको दिखाई नहीं देता, श्रवण बाधित जिसको सुनाई नहीं देता, ऐसे छात्रों के लिए विशेष ई कंटेंट या ई सामग्री इसके माध्यम से, देसी के माध्यम से प्रदान की जाएगी। डिजिटली एक्सेसिबल इंफॉर्मेशन सिस्टम के माध्यम से उनको दृष्टिबाधित व श्रवण बाधित छात्रों के लिए विशेष ई सामग्री प्रदान करने के लिए इसे प्रारंभ किया जाएगा। अगला सुंदरम बेंटागो को लेकर के आपका न्यूज में था, तो हम समझ लेते हैं कि सुंदरम बेंटागो है क्या। तो सुंदरम बेंटागो टीवीएस ग्रुप के अंतर्गत सुंदरम मेडिकल फाउंडेशन आता है और आईआईटी मद्रास। आईआईटी मद्रास हुआ TVS group Sundaram medical foundation दोनों ने मिलकर के एक आ, सस्ती कीमत की और ऑटोमेटेड रिस्पायरेटरी असिस्ट डिवाइस का विकास किया है, जिससे श्वसन तंत्र में इसका प्रयोग किया जा सकता है। एक तो ये सस्ती है और दूसरे आपका आ, आसानी से इसको उपलब्ध करा दिया जाएगा। तो इसी का नाम क्या दिया गया, इसी का नाम सुंदरम सुंदरम बेंटागो दिया गया है। तो क्वेश्चन पूछा जा सकता सुंदरम बेंटागो चर्चा में रहा, ये है क्या? रिस्पायरेटरी असिस्ट डिवाइस है, रिस्पायरेटरी असिस्ट डिवाइस है और इसके विकास आईआईटी सुंदरम व TVS group Sundaram medical science के द्वारा किया गया है। अगला देख लेते हैं ग्यारहवां hockey India senior national women championship के लिए 2020 के लिए किसको चुना गया? तो ये 2020 यूपी में होगा। तो ये पूछा जा सकता ग्यारहवां hockey India senior national women's championship 2020 इसका होस्ट का आपका स्टेट कौन है? तो यूपी को बनाया गया। अब यूपी के संबंध में आया तो कुछ कम important current affairs की बात कर लेते। तो जियो टैग आधारित कम्युनिटी रसोई जो शुरू किया था किचन, यूपी शुरू करने वाला पहला राज्य है। प्रवासी राहत मित्र ऐप किसके द्वारा लॉन्च किया गया? यूपी के द्वारा लॉन्च किया गया। तो ये दूसरा आपका current affairs में था। और तीसरा, वर्चुअल अदालत को शुरू करने वाला भारत का पहला आपका राज्य कौन है? तो यूपी है। वर्चुअल अदालत को शुरू किया था। और आपने आरोग्य सेतु ऐप, आरोग्य सेतु ऐप को अनिवार्य बना दिया। तो ध्यान दीजिएगा, जो आरोग्य सेतु ऐप था, आरोग्य सेतु ऐप को अनिवार्य करने वाला भारत का पहला राज्य कौन है? तो आपका उसमें भी यूपी हो जाएगा। तो इतने करंट यूपी के थे जो आपको ध्यान रखना चाहिए। अगला, national anti doping agency discipline panel में अखिल कुमार को फिर से री इंट्रोड्यूस कर दिया गया है। तो ये आपका नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी जो खेल से संबंधित प्लेयर होते हैं उनके द्वारा कोई आपका रासायनिक केमिकल तो नहीं लिया जा रहा, अपने पावर व एनर्जेटिक को यानी क्या करने के लिए, मेंटेन करने के लिए, तो उसी को रोकने के लिए नाडा की स्थापना कब? 24 नवंबर 2005 में की गई थी। तो यह एक नॉट प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है और इसका हेडक्वार्टर्स नई दिल्ली में स्थित है। अभी चर्चा में क्यों रहा? क्योंकि अखिल कुमार को फिर से इसमें क्या कर दिया गया, इंट्रो री इंट्रोड्यूस कर दिया गया है। अगर हम बात करें अखिल कुमार की, तो अखिल कुमार को इसके पहले अर्जुन पुरस्कार भी दिया जा चुका है 2017 में। तो ये आपका इनका जन्म कहाँ हुआ था अखिल कुमार? तो अखिल कुमार किससे संबंधित हैं? ये आपके बॉक्सर से संबंधित हैं। किससे संबंधित हैं? बॉक्सर से संबंधित हैं। तो इनका जन्म फैजाबाद में हुआ था। वर्तमान समय में रोहतक हरियाणा में इनका रेसिडेंट है, वहाँ रहते हैं। आइए अगला देख लेते हैं। अगला न्यूज में तो क्या था? तो ये Remy de Gregorio, Remy de यानी ग्रेगोरियो, रेमी डी ग्रेगोरियो, इन पर चार साल का प्रतिबंध लगा दिया गया। तो पहला क्वेश्चन ये बनेगा, हाल ही में चार साल का प्रतिबंध किस पे लगाया गया, यानी रेमी डी ग्रेगोरियो। फिर दूसरा बनेगा, ये किससे संबंधित हैं? तो ये साइकिलिंग से संबंधित थे और ये फ्रांस के हैं। कहाँ के हैं? फ्रांस के हैं। तो इन पे चार साल का क्या लगा दिया गया? प्रतिबंध लगा दिया गया है। अगला देख लेते हैं, ये गिफी, गिफी को लेकर के न्यूज़ था, तो समझ लेते हैं ये न्यूज़ में क्यों था, क्योंकि फेसबुक के द्वारा गिफी का क्या कर लिया गया, यानी अधिग्रहण किया गया, इसलिए न्यूज़ में था। अब हम बात कर लेते हैं गिफी है क्या, तो एक प्रकार की गिफी एक पॉपुलर वेबसाइट है जो एनिमेटेड इमेज होते हैं, ऑडियो वीडियो, उनको मेकिंग व शेयरिंग का काम इसके माध्यम से किया जाता है। तो गिफी पॉपुलर वेबसाइट है किसके लिए? For making and sharing animated जो इमेजेज होते हैं, एनिमेटेड इमेजेस का मेकिंग व बनाना और उसे शेयर करने के लिए एक लोकप्रिय वेबसाइट है। उसी का अधिग्रहण हाल ही में फेसबुक के द्वारा किया गया है, किया गया है। तो ये आपके हैं, ध्यान दीजिए, बॉक्सर अखिल कुमार। अगला आइए, ये आपके कौन हैं? ये आप फोटो देख लीजिए, ये आपके बेंजामिन नेतन्याहू हैं, जो कि इजराइल के, इन्हें क्या प्रधानमंत्री बनाया गया है, तो ये देख लीजिए। तो अगला बात उसकी भी अभी बेंजाम बेंजामिन नेतन्याहू की करेंगे, लेकिन उसके पहले चाइना के द्वारा हाल ही में दो आपके दो आपके सैटेलाइट लॉन्च किए गए। तो दूसरे देश के जो सैटेलाइट लॉन्च किए जाएं तो उसको आपको बहुत डिटेल नहीं समझना, बस पता होना चाहिए कौन आपका लॉन्च कर रहा है। जबकि भारत के सैटेलाइट को बहुत ध्यान से आपको समझना है। तो आपका सैटेलाइट का नाम क्या है? सिंगयून 201 व सिंगयून सिंगयून, यहाँ भी ना होगा सिंगयून 202। इसको किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो चीन के द्वारा इसे प्रक्षेपित किया गया है, चीन के द्वारा प्रक्षेपित किया गया है। तो अभी हाल ही में तियानवेन इसका जो मार्स मिशन है वो भी आपका चाइना के द्वारा प्लान किया गया है लॉन्च किया करने का। तो ये ध्यान दीजिएगा, तियानवेन का भी पूछा जा सकता और सिंगयून 201 व सिंह सिंग यून 202 भी पूछा जा सकता। तो ये सैटेलाइट है, कौन लॉन्च किया? चाइना द्वारा प्रक्षेपित किया गया है। अगला इजराइल के इजराइल के पुनः प्रधानमंत्री कौन बन गए? तो इजराइल के पुनः प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू को बनाया गया है। तो ये इजराइल के पुनः प्रधानमंत्री कौन बन गए? तो बेंजामिन नेतन्याहू को बनाया गया। अब प्रश्न ये है कि दूसरी बार चुने गए हैं, काफ़ी यहाँ राजनीतिक अस्थिरता का दौर शुरू रहा था, तो इसी को लेकर के काफ़ी खींचातानी रही, लेकिन हाल ही में इनको यानी बेंजामिन नेतन्याहू को इसराइल का प्रधानमंत्री बना दिया गया है। इनकी पार्टी का नाम क्या? तो इनकी पार्टी लिकुड पार्टी है और यहाँ की इजराइल की संसद को नेसेट के नाम से जाना जाता है। तो ये भी आपका जीके टाइप क्वेश्चन पूछा जाता है। तो संसद इजराइल की संसद को नेसेट के नाम से जाना जाता, जबकि यहाँ के पीएम बेंजामिन नेतन्याहू को बनाया गया है, जो कि किस पार्टी से है? लिकुड पार्टी से हैं। अब जरा हम मैप में किसको देख लेते हैं, यानी ये आपका मैप में देख लेते हैं इजराइल को। तो ध्यान दीजिएगा, इजराइल का ये मैप है। तो इजराइल का आपका ये उत्तर में कौन है? लेबनान है उत्तर, और आपका पूर्व में सीरिया है। पूर्व में आओगे तो ये पूरा का पूरा जॉर्डन है, और जॉर्डन के बाद आगे आओगे तो गाजा पट्टी है आपका मिस्र। पहले इस पे कब्जा किसने कर लिया था? इजराइल ने। तो ये मिस्र के अंतर्गत ये गाजा पट्टी, तो मिस्र के साथ भी इजराइल का बॉर्डर शेयर होता। उसके बाद ये भूमध्य सागर, ये वाला पूरा का पूरा क्षेत्र क्या कहलाता? भूमध्य सागर से आपका गिरा। तो लेबनान, सीरिया, लेबनान, सीरिया, उसके बाद पूर्व में जॉर्डन, जॉर्डन के बाद साउथ में आओगे तो यहाँ पर भी एक देश है, ये आपका ये देश नहीं लाल सागर है, तो ये आपका लाल सागर यहाँ साउथ में है। उसके बाद आपका यहाँ समझिएगा जो बीच में आपका ये बनाए हैं ये आपका क्या कहलाता, इसी को फ़िलिस्तीन या फ़िलिस्तीन इसी को फिलिस्तीन कहा जाता, पैलेस्टाइन कहा जाता, और इसी को लेकर के मान्यता भी इजराइल नहीं दे रहा है। यहूदियों का आप सुनते हो, यहूदियों का काफ़ी संख्या में नरसंहार हुआ, वो यहीं के आपके हैं, ये आपका फ़लस्तीन है, यानी कि इसी को पैलेस्टाइन भी कहा जाता है। तो यहाँ जेरूसलम ये आपकी इसकी राजधानी इजराइल, इसको लेकर भी काफ़ी आपका विवाद बना रहता है। फिर आपका ये वेस्ट बैंक है, आगे देखिएगा, ये हमने यहीं जो बीच में बनाए हैं यहीं आपका ये वेस्ट बैंक है। तो यहाँ से क्वेश्चन आपका आईएएस में पूछा जा चुका है। तो ये जो पश्चिम एशिया है या मध्य पूर्व एशिया, ये आपका हमेशा आईएएस के लिए क्वेश्चन बना रहता। प्रमुख बात करें तो हैफा, तेल अवीव, याफो, ये प्रमुख तेल उत्पादक क्षेत्र हैं इजराइल के, इजराइल के। और यहाँ इंपॉर्टेंट है डेड सी, और डेड सी ये वाला जो बनाए हैं डेड सी है, ये इजराइल व जॉर्डन के बॉर्डर पे है, जो भी उसकी एक खारी झील है। आगे देख लेते हैं अगला न्यूज में क्या था, तो हरिकेन आर्थर, हरिकेन आर्थर जो अभी आया है वो मिड अटलांटिक में प्रवेश कर चुका है, मध्य अटलांटिक महासागर में, और या दक्षिण पूर्व यूएस कोस्ट को प्रभावित कर रहा। तो ये पूछा जा सकता यह एक प्रकार का उष्णकटिबंधीय चक्रवात है, हरिकेन आर्थर उष्णकटिबंधीय चक्रवात है। तो भारत में आप देखिए वो एम्फान अपना सुपर चार्ज यानी जो साइक्लोन था उष्णकटिबंधीय, वो अपना उस उत्पाद मचा रहा। इसी प्रकार आपका 2020 की सीरीज में अटलांटिक महासागर में पहला आपका जो हरिकेन आया उसी का नाम आर्थर नाम दिया गया, और मिड अटलांटिक में यह आया है और दक्षिण पूर्व यूएस के कोस्ट तट को प्रभावित कर रहा है। अगला जो न्यूज में था क्या ये शिक्षा वाणी ऐप को लेकर के था, तो पहला यही कि शिक्षा वाणी ऐप किसके द्वारा विकसित किया गया, तो सीबीएसई, सीबीएसई के द्वारा इसका विकास किया गया है और इसमें सभी प्रकार की अपडेट शिक्षा वाणी ऐप पर उपलब्ध कराई जाएंगी। समय समय पर अभिभावकों व छात्रों को उनकी परीक्षा कब होगी तथा पुस्तिका की जांच पड़ताल कहां तक हुई है, कितनी प्रगति हुई है इत्यादि के संबंध में समस्त प्रकार की जानकारी इसी परीक्षा वाणी ऐप पर मिलती रहेगी। तो छात्रों को राहत प्रदान करने के लिए इसे शुरू किया गया है सीबीएसई के द्वारा शिक्षा वाणी ऐप को, शिक्षा वाणी ऐप को। तो यहाँ बात आई सीबीएसई की, सीबीएसई की बात कर लेते तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ बासठ में की गई थी मानव संसाधन विकास मंत्रालय के अंतर्गत, और इसका हेडक्वार्टर्स नई दिल्ली में है। तो ये कब, तो 1962 में सीबीएसई स्थापित किया जाता है। ये आपका फोटो दिख रहा, यही है आपके बेंजामिन नेतन्याहू। इन्हीं को कहाँ का प्रधानमंत्री बनाया गया, इजराइल का प्रधानमंत्री बनाया गया है। तो आज का डिस्कशन यहीं समाप्त होता है। धन्यवाद।